नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग टू एवरीवन। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे भारत जीके, भारत जीके पढ़ेंगे दोस्तों, जो कि आधुनिक भारत पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों, आधुनिक भारत का आधुनिक इतिहास पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। तो इससे संबंधित अपन कुल है जो दोस्तों 30 प्रश्नों पर डिस्कस करेंगे और इसके साथ है जो दोस्तों एडवांस जानकारी देने की पूरी पूरी आपको कोशिश करूंगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट जरूर देखिएगा। और ये है जो दोस्तों स्टार्ट करता हूं, और इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा, आप चैनल पर यदि पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, उसके बाद बेल प्रेस, उसके बाद बेल प्रेस जरूर दबा दीजिए ताकि हमारी जो भी नई नई वीडियो आएगी वो आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से, और सभी लाइव जुड़ जाए एक बार। हाँ तो दोस्तों पहला प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट और इजी प्रश्न आपके समक्ष लेकर आया हूं, ठीक है। तो दोस्तों भारत जीके है आज का ये टॉपिक, और दोस्तों सभी लाइव आ जाएं और पहले प्रश्न का जवाब देना है आपको, सभी जवाब देवें। वेरी गुड, इसका सही आंसर जो हो जाएगा ए ऑप्शन दोस्तों कौन सा होगा? तेरह चार उन्नीस सौ निन्यानवे, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल दोस्तों सभी का सही आंसर है, जिन्होंने भी ए ऑप्शन चुना चुना है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों ये हो जाएगा ए ऑप्शन, ठीक है। तो दोस्तों अगर बात करें तो यह जो ये सत्य एवं डॉक्टर सत्यपाल एवं डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में ये एक सभा आयोजित की गई थी यहाँ पर उस समय, देखिए जो कब तेरह चार उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर है जो शांतिपूर्ण सभा चल रही थी और यहाँ पर बिना चेतावनी दिए किसने यहाँ पर गोलियां चलाई थी? दोस्तों जनरल डायर द्वारा, जनरल डायर, जनरल डायर द्वारा है जो यहाँ पर गोलियां चलाने का आदेश दिया गया और यहाँ पर सैकड़ों लोगों की जाने गई और हजारों लोग यहाँ पर घायल हुए थे, है ना। तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है, जो कि दोस्तों कहां पर है? अमृतसर में, ध्यान रखना है आप सभी को, ठीक है, अमृतसर पंजाब। चले दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आता है 1928 में गठित नेहरू समिति के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों सभी जवाब दीजिए, देखिए जिन्हें पता है जरूर जवाब देवे, जिन्हें नहीं पता है फिर भी जवाब देने की कोशिश करें। देखिए गलत सही होंगे बिल्कुल, लेकिन अपन जवाब ही नहीं देंगे तो आपको पता भी कैसे चलेगा कि आपका गलत है या सही है। गठित नेहरू समिति के अध्यक्ष दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर है जो बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, है ना। बिल्कुल दे, देखिए दोस्तों 1928 में गठित नेहरू समिति के अध्यक्ष जो रहे थे उसमें रहे थे मोतीलाल नेहरू जी रहे थे, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है तत्व बोधिनी सभा के संस्थापक थे। तत्व बोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे दोस्तों? यहाँ पर दोस्तों इंपोर्टेंट प्रश्न है, सभी जवाब दीजिए। देखिए यहाँ पर कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर जी है या देवेंद्र नाथ टैगोर जी है या केशव चंद्र सेन है या फिर एनी बिसेंट है।
तो दोस्तों यहाँ पर है जो देखिए राइट आंसर बिल्कुल जो हो जाएगा बी ऑप्शन, जिन्होंने भी बी ऑप्शन चुना होगा बिल्कुल राइट है। देखिए तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक जो थे वो कौन थे? वो थे देवेंद्र नाथ जी टैगोर। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं, कैसा प्रश्न है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सती प्रथा पर प्रतिबंध लगवाने में महत्वपूर्ण योगदान किसका था? दोस्तों इसमें सती प्रथा में महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा था? अपन ने ये कल भी पढ़ा था कल की क्विज में, और राइट आंसर जो होगा वो कौन सा हो जाएगा? दोस्तों सभी जवाब दीजिए। इन्होंने बिल्कुल दोस्तों बेंटिंक के साथ मिलकर देखिए यहाँ पर विलियमसन, ठीक है। तो दोस्तों राजा मोहन राय बिल्कुल ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने सती प्रथा पर रोक लगाने की मुहिम चलाई थी और इनका पूरा योगदान रहा था। तो दोस्तों यह जो इन्होंने रोक लगवाने की पूरी कोशिश की थी और इन्होंने अधिनियम भी चलाया था। और इसके अधिनियम से सबसे पहले जो कब लगी थी राजस्थान में रोक, सबसे पहले दोस्तों बूंदी में लगी थी, उसके बाद अलवर में लगी थी, है ना। तो दोस्तों आपको ये जीके भी जरूर ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के पूर्ववर्ती संस्थान की स्थापना की। देखिए यहाँ पर प्रश्न क्या है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के पूर्ववर्ती संस्थान की स्थापना किसके द्वारा की गई? देखिए मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा, सर सैयद अहमद खान द्वारा, या डॉक्टर अब्दुल कलाम आजाद द्वारा, या हकीम खान अजमल खान द्वारा। तो दोस्तों राइट आंसर कौन सा होगा? पांचवे का सही आंसर। तो दोस्तों राइट आंसर जो होगा यहाँ पर भी दो ऑप्शन, मतलब कि बी ऑप्शन हो जाएगा, सर सैयद अहमद खान जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म जो है ये कहां पर हुआ दोस्तों, ये बताना है आपको। पंजाब, गुजरात, दिल्ली या बंगाल। तो दोस्तों यहाँ पर स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म यहाँ पर पूछा गया है और सभी जवाब जरूर दीजिए दोस्तों। हाँ जी, तो दोस्तों यहाँ पर है जो आपका बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है जो कैसा आता है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये प्रश्न है दोस्तों, प्रसिद्ध नाटक भील निर्पण दर्पण के लेखक जो थे वो कौन थे? प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण के लेखक दोस्तों कौन थे ये बताना है। सभी बताएं दोस्तों, जो भी लाइव जुड़े हुए हैं सभी बताएं। बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर बी ऑप्शन, ठीक है दोस्तों। दीन बंधु मित्र है जो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर 30 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है जिसमें बना की यहाँ पर एडवांस जानकारी दूं वहां पर जरूर दूंगा। और दोस्तों देखिए ये जो प्रश्न है ये अपने इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि इंपॉर्टेंट मतलब अपने एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आया हूं, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट जरूर देखना दोस्तों, छोटी वीडियो है, ज्यादा लंबी है नहीं है, ठीक है। प्रथम गवर्नर जनरल बंगाल था। देखिए बंगाल प्रथम गवर्नर, गवर्नर जनरल बंगाल का जो था वो कौन था, देखिए ये बताना है आपको, सभी जवाब जरूर दीजिए।
तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों, सभी बताएं। बिल्कुल वॉरेन हेस्टिंग्स हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट होगा बिल्कुल, जिन्होंने भी वॉरेन हेस्टिंग्स चुना बिल्कुल है जो राइट आंसर हेस्टिंग्स बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है, बड़ा इजी प्रश्न है, संपूर्ण ब्रिटिश भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों? संपूर्ण ब्रिटिश भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था ये बताना है और सभी बताने की कोशिश करें दोस्तों, बड़ा आसान प्रश्न है। बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर कौन सा होगा? बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा right answer, Lord William Bentinck है जो बिल्कुल राइट आंसर है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर है जो अपन जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, सभी आंसर देने की कोशिश करें, जिन्हें भी पता है ज्यादा से ज्यादा फटाफट फटाफट है जो आंसर देने हैं। बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने की थी? देखिए दोस्तों बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने की थी? क्लाइव ने, कॉर्नवालिस ने, एल्गिन ने या फिर हेस्टिंग्स ने। देखिए यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों सभी जवाब देवे, देखिए यहाँ पर है जो सभी को जवाब देना चाहिए और बिल्कुल है जो क्लाइव हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है दोस्तों जिन्होंने भी ये ऑप्शन सुना बिल्कुल राइट होगा। और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आता है दोस्तों, भारत में पश्चिमी शिक्षा पद्धति का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। देखिए दोस्तों ये अपने शायद उस दिन की क्विज में भी पढ़ा होगा, भारत का जीके अपने पढ़ा तब। देखिए दोस्तों देखिए वापस से, भारत में पश्चिमी शिक्षा पद्धति का मैना मैग्ना कार्टा कहा जाता है, किसे कहा जाता है ये बताना है आपको, सभी बताए दोस्तों। तो बिल्कुल है जो कौन सा होगा, वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौपन होगा दोस्तों, वुड्स डिस्पैच, ठीक है, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों आज की इस क्विज का है कि कलकत्ता में अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। कलकत्ता में 1817 ईस्वी में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। तो दोस्तों राइट आंसर कौन सा होगा यहाँ पर? बिल्कुल राम मोहन राय हो जाएगा दोस्तों, राम मोहन राय, बिल्कुल दोस्तों ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या चाहता है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? दोस्तों सही सुमेलित कौन सा युग्म नहीं है ये बताना है आपको। राइट आंसर जो है ये कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर है जो ये राइट आंसर जो हो जाएगा विलियम जॉन्स हिंदू कॉलेज, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर है जो इस प्रश्न का राइट आंसर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल का नवाब कौन था? दोस्तों प्रश्न क्या है, सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल का नवाब कौन था? यहाँ पर देखिए अलीवर्दी खां या सिराजुद्दौला या फिर मिर्जाफर या मीर कासिम। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका सिराजुद्दौला, ठीक है, सिराजुद्दौला है जो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर भी, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, भारत में डाक टिकट पहली बार किस गवर्नर जनरल ने जारी किए?
भारत में दोस्तों डाक टिकट जो है पहली बार किस गवर्नर जनरल ने जारी किए, ये बताना है, सभी बताएं। बिल्कुल दोस्तों बड़ा इजी प्रश्न है और इंपॉर्टेंट भी है और डी ऑप्शन राइट आंसर होगा यहाँ पर, डलहौजी है जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो दोस्तों अगला प्रश्न आता है, वास्को डी गामा भारत कब आया, पहुंचा? तो दोस्तों सोच के सभी जवाब दीजिए, देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पर है जो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वास्को डी गामा भारत कब आया? बिल्कुल दोस्तों वास्को डी गामा बिल्कुल राइट आंसर है, चौदह सौ अंठानवे में आया, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको पूछा जाए कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ, तो दोस्तों ये गांधी इरविन समझौता है ये कब हुआ था दोस्तों, सभी को ध्यान में रखना, चार मार्च को। कब? चार मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ दोस्तों, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखें, गांधी इरविन समझौता दोस्तों किसके बीच में हुआ? गांधी जी व वायसराय लॉर्ड इरविन के मध्य समझौता हुआ था और अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के बाबत ये हुआ था, ठीक है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आता है, सती प्रथा को समाप्त करने हेतु कानून बनाया था राजा राममोहन राय ने, लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड कैनिंग ने या इनमें से कोई नहीं ने? तो दोस्तों देखिए ये अपने पहले भी पढ़ा है ये प्रश्न, इस प्रश्न को देखिए दोस्तों यहाँ पर जो देखिए यहाँ सती प्रथा दोस्तों यहाँ पर है जो इनमें से कोई नहीं, यहाँ पर है जो आप इसे देख लीजिए, Lord Canning, Lord William Bentinck. तो दोस्तों राइट आंसर कौन सा होगा यहाँ पर, सती प्रथा को समाप्त करने हेतु कानून बनाया था, इनमें से कानून किस, देखिए इनका तो प्रयास रहा था राज, राजा राममोहन राय का प्रयास रहा था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा देखिए ये कानून बनाया गया था, ठीक है, अधिनियम पारित किया गया था। तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, इनमें से कोई नहीं, ये यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है, मिस हो गया यहाँ पर। चलिए दोस्तों कोई नहीं, अगले प्रश्न को देखते हैं, ये आपको जरूर ध्यान रखना और क्विज आपको ये मिलेगी ना, आपको क्विज है जो कंप्लीट अच्छे जो मतलब राइट करके दे देंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं, भारत में अंग्रेजी माध्यम की पाश्चात्य शिक्षा प्रणाली के संस्थापक जो थे ये कौन थे? भारत में अंग्रेजी माध्यम की पाश्चात्य शिक्षा प्रणाली के संस्थापक थे दोस्तों कौन थे ये बताना है, सभी बताएं दोस्तों। लॉर्ड हार्डिंग्स या मैकाले या लॉर्ड इरविन या लॉर्ड रिपन, राइट आंसर बिल्कुल बी ऑप्शन होगा, मैकाले आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आता है दोस्तों, ये है पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने वाला गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों, ये बताना है, सभी बताएं। देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, Lord Irwin, Dufferin, Lord Hardinge या लॉर्ड है जो कौन सा हो जाएगा कैनिंग या फिर लॉर्ड डलहौजी, कौन सा होगा दोस्तों यहां पर राइट आंसर?
देखिए दोस्तों बिल्कुल है जो कौन सा होगा, डी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। अगर दोस्तों डलहौजी की बात की जाए तो ये डलहौजी है जो इसका शासनकाल जो रहा था ये क्या रहा था, 1848 से 1856 के बीच में रहा था दोस्तों। ये है जो इसका कार्यकाल रहा था भारत में, ठीक है। इसके मतलब जो गवर्नर जनरल का कार्यकाल रहा था दोस्तों। अगर आपको पूछा जाए कि पंजाब का विलय ब्रिटिश राज्य में कब किया गया तो दोस्तों आपको बताना है अठारह सौ उनपचास में हुआ, ठीक है। इतने इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये आपको जरूर ध्यान में रखना है। और प्रथम रेलगाड़ी भी प्रारंभ की गई दोस्तों इसके शासनकाल में, डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में प्रथम रेलगाड़ी बंबई से थाने तक है जो की गई थी, जो कि जबकि कब की गई, अठारह सौ तिरपन में की गई दोस्तों। जरूर ये भी जरूर ध्यान रखें। और दोस्तों एक चीज ये भी जरूर ध्यान रखें, अपन ने कल भी पढ़ा था, अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम भी इन्होंने के द्वारा पारित किया गया, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से है जो इसका जीके अवश्य ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, भारतीय सिविल सेवा का संस्थापक किसे माना जाता है, ये बताना है, सभी बताइए दोस्तों, भारत भारतीय सिविल सेवा का संस्थापक किसे माना जाता है? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस हो जाएगा दोस्तों। रिय जो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा, बिल्कुल लॉर्ड कॉर्नवालिस हो जाएगा दोस्तों। लॉर्ड जो का चार्ल्स कॉर्नवालिस की अगर बात करें अपन तो इसका जो रहा था दोस्तों 1805 मुख्य जो रहा था 1805 में ये जनरल बना था। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो इसकी बात करें तो जो स्थायी बंदोबस्त था इस प्रणाली का यहाँ पर इसने प्रारंभ किया था, ठीक है। और पुलिस सेवा का सृजन किया था इसने, जो पुलिस सेवा का सृजन किया था, ठीक है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं अपन। चलिए अगला प्रश्न है, आर्य समाज ने किसे प्रोत्साहन दिया? देखिए दोस्तों आर्य समाज ने किसे प्रोत्साहन दिया, इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों, सभी बताएं। देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए स्त्री शिक्षा, धर्मांतरण, मूर्ति पूजा, विरोध, या फिर D option. Very good, D option ही होगा दोस्तों राइट आंसर, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की? दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है और सभी बताइए। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट और इजी भी है ये, आपने पढ़ा भी होगा, ये अपना दसवीं और बारहवीं क्लास का प्रश्न है दोस्तों, सभी बताएं। बिल्कुल देखिए ए ऑप्शन यहाँ पर स्वामी विवेकानंद है, बी ऑप्शन केशव चंद्र सेन है, या D option C option Dayanand Saraswati है, डी ऑप्शन राजा मोहन राय है। तो दोस्तों राइट आंसर बिल्कुल आपका यही होगा, जिन्होंने भी डी ऑप्शन चुना बिल्कुल वेरी गुड राइट आंसर है। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे दोस्तों? ब्रह्मा समाज के अपन ने देख लिया, राजा राममोहन राय थे। आर्य समाज ने किसे प्रोत्साहन दिया? तो जैसे स्त्री शिक्षा को, मूर्ति पूजा के विरोध को, धर्मांतरण को। तो अब है जो आपको बताना है कि इसके संस्थापक कौन हुए थे दोस्तों, ये बताना है, सभी जवाब दीजिए। देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, Very good, Dayanand Saraswati C option हो जाएगा। इन्होंने जो स्त्री शिक्षा पर बल दिया था, ठीक है, बिल्कुल दोस्तों ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। स्त्री शिक्षा पर बल देने के कारण पर्दा प्रथा है जो धीरे धीरे जो विलुप्त हो गई थी, ठीक है दोस्तों, ये इनका भी है जो महत्वपूर्ण योगदान रहा था। अच्छा दोस्तों अगले प्रश्न को देखें तो वेदों की ओर लौटो का नारा देने वाले कौन थे? देखिए वेदों की ओर लौटो ये नारा देने वाले कौन थे दोस्तों? स्वामी विवेकानंद, राजा राममोहन राय या दयानंद सरस्वती या बाल गंगाधर तिलक। इनमें से राइट आंसर जो होगा वो आपको बताना है, वेदों की ओर लौटो। Very good, C option right answer होगा इस प्रश्न का, ठीक है। चलिए दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप सभी जरूर ध्यानपूर्वक पढ़े है ना, ठीक है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ में संकलित है? दोस्तों ये सभी बताए, देखिए 25वें का सही आंसर कौन सा होगा? राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ में संकलित है ये बताना है दोस्तों, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिल्कुल किसमें? आनंद का मठ में। देखिए बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद का मठ जो मठ है उस ग्रंथ में ये राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, ठीक है। तो दोस्तों बी ऑप्शन राइट आंसर, ठीक है, राइट बिल्कुल। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। इससे पहले एक और जानकारी आप देख लीजिएगा, ये ये जो भी नए जुड़े फिलहाल उन सबको सबके लिए बताने वाला हूं दोस्तों। देखिए 9 बजे आप सुबह 9 बजे की क्लास में जरूर जुड़े जुड़ा करें। सुबह 9 बजे दोस्तों राजस्थान जीके अपन पढ़ते हैं। इवनिंग 5 बजे फिलहाल है जो टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास चलती है दोस्तों। और इवनिंग 9 बजे देखिए आज अपन इंडिया जीके पढ़े, कल अपन राजस्थान जीके पढ़ेंगे दोस्तों। शाम की लाइव में आप जरूर है ना, सुबह आप यदि फ्री नहीं होते हैं तो दिन में वीडियो को देख लीजिए करें। देखिए दोस्तों शाम की लाइव में जरूर आया करें ताकि आपके जो एक प्रश्न के साथ चार चार प्रश्न है जो जरूर क्लियर हो पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो आप जरूर है जो लाइव आया करें, ठीक है। ये आपको ओनली इन्फॉर्म बतानी थी। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। अपने आज 30 प्रश्न है, ठीक है, ज्यादा नहीं है। किसने भारतीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना व विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? दोस्तों प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए जवाब देना यहाँ पर। किसने भारतीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? और राइट आंसर दी डी ऑप्शन बिल्कुल है जो हो जाएगा लाल मतलब बाल गंगाधर तिलक है जो बिल्कुल डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं अपन 27वें प्रश्न को। निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन 1946 का सदस्य नहीं था? देखिए दोस्तों निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन 1946 का सदस्य नहीं था? दोस्तों कोई कोई है जो आप, आपके लिए कठिन प्रश्न भी ऐड किए इसमें, पढ़ने सभी पढ़ेंगे दोस्तों, कठिन और इजी, आसान भी पढ़ने पड़ेंगे, कठिन भी पढ़ने पड़ेंगे। एग्जामिनर आपको कैसे भी प्रश्न पूछ सकते हैं, है ना। तो राइट आंसर निम्न में से कैबिनेट मिशन 1946 का सदस्य नहीं था। तो दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा आपका लॉर्ड माउंट बेंटन, बिल्कुल सी ऑप्शन राइट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। भारत के विभाजन के लिए 3 जून 1947 की योजना को कहते हैं।
देखिए दोस्तों फिर से भारत के विभाजन के लिए 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस की योजना को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं दोस्तों सभी बताएं। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न लग रहा है, माउंट बेंटन योजना कहते हैं, तो ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए दोस्तों माउंट बैटन का है जो फुल सहयोग रहा था यहाँ पर, फुल सपोर्ट रहा था। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, हंटर कमीशन ने किसके विकास पर विशेष जोर दिया था? देखिए हंटर कमीशन के किसके विकास पर ने किसके विकास पर विशेष जोर दिया था? यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा? स्त्री शिक्षा पर, विश्वविद्यालय शिक्षा पर, प्राथमिक शिक्षा पर या उच्च शिक्षा पर? तो दोस्तों प्राथमिक शिक्षा पर हंटर कमीशन ने विकास पर विशेष जोर दिया था, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों लास्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, तीसवां प्रश्न, ठीक है। तो दोस्तों सभी जवाब जरूर दे दीजिए। देखिए वह नेता जो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, ये बताना है दोस्तों, सभी बताएं। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, महात्मा गांधी के गुरु के रूप में आपको देखना है। देखिए दोस्तों सभी जवाब दीजिए यहाँ पर, लास्ट प्रश्न और सभी का जवाब होना चाहिए। देखिए यहाँ पर है जो कौन सा होगा, बिल्कुल जिन्होंने भी बी ऑप्शन चुना है ना, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल राइट आंसर कौन सा, जी के गोखले है जो बी ऑप्शन राइट हो जाएगा बिल्कुल। तो दोस्तों अगर अपन बात करें तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन की बात करें तो ये कब हुआ था दोस्तों, ये भी एक बार जरूर ध्यान रखें, सात सितंबर को हुआ था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? सात दिसंबर 1931 को हुआ था दोस्तों, ठीक है। और ये कहां पर हुआ था? लंदन में हुआ था दोस्तों, ठीक है। तो अवश्य आपको ध्यान में रखना है। और कब से कब तक? सात सितंबर से एक दिसंबर तक चला था, ठीक है, 1931 तक ही चला था, सात सितंबर से एक दिसंबर तक चला था। और ये है जो यहाँ पर जो भारत की जो महिलाओं के रूप में यहाँ पर प्रतिनिधि जो चुनी गई थी वो थी सरोजिनी नायडू दोस्तों, जरूर ध्यान रखिएगा, सरोजिनी नायडू बस जो द्वितीय गोलमेज में। और जो पुरुष के रूप में जो थे वे थे एकमात्र जो गांधी जी थे दोस्तों, ठीक है। ये गांधी जी से रिलेटेड प्रश्न है इसलिए जो ये ऐड किया है। तो दोस्तों अपने जो आज के 30 प्रश्न है जो कंप्लीट हो गए, आपको वीडियो कैसी लगी आपकी राय अवश्य देवें दोस्तों। अपना फीडबैक हर वीडियो में देंगे तभी है जो मैं जो अप, आपके फीडबैक को कलेक्शन करूंगा, उस पर है जो नए नए तरीके अपनाने की कोशिश करूंगा दोस्तों, ठीक है। तो जरूर अपने अपने फीडबैक देवे दोस्तों। और देखिए कल अपन पढ़ेंगे, सुबह देखते हैं दोस्तों राजस्थान के आभूषण पढ़ेंगे, बड़े इजी पढ़ेंगे दोस्तों, मतलब कि अपन इमेज द्वारा पढ़ेंगे सुबह आभूषण। तो दोस्तों सभी लाइव जरूर आइएगा सुबह की क्लास में ना, इमेज पर मतलब एक जो डायग्राम बनाकर, चित्र बनाकर उसके माध्यम से अपन पढ़ेंगे आभूषण दोस्तों। आभूषण से हर एग्जाम में दोस्तों एक दो प्रश्न पूछे जाते हैं, ज्यादा ही पूछे जाते हैं, एक दो तो फिक्स है दोस्तों। तो जरूर है जो आप सभी यदि सुबह 9 बजे लाइव नहीं आ पाए तो दोस्तों बाद में उस वीडियो को अवश्य देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों कल शाम को फिर राजस्थान जीके पढ़ेंगे, तो आप सभी है जो आगे से आगे जरूर अपना है जो जीके मजबूत करते जाइएगा। तो दोस्तों आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।